केमिकल से भरे ऑयल यूज़ करके अपने स्कैल्प को डैमेज कर चुके हो ना आप, तभी आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। कंघी करने का बिल्कुल मन ही नहीं होता है, बालों में डैंड्रफ बढ़ती जा रही है और आप इन सारी चीज़ों से परेशान हो। तो आज आपकी ये सिल्की एक ज़बरदस्त ऑयल, एक ज़बरदस्त हेयर मास्क लाइए जिसे यूज़ करने से आपके बाल सुपर हेल्दी होंगे। अगर आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रही है, आप बिल्कुल गंजेपन के शिकार होते जा रहे हो, तो ये ऑयल और ये मास्क आपके बालों को बहुत तेज़ी से ग्रो करेगी। तो इसके लिए मैंने जो फर्स्ट चीज़ ली है वो है हमारी अनियन। जी हाँ, आपको रेड अनियन लेना है। एक अनियन लोगे गाइस, उसे आप चॉप कर लोगे। एंड नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स जो हमें लेनी है वो है गार्लिक। आपको बस दो छोटी सी गार्लिक चाहिए। And next and last ingredients जो चाहिए वो है फेनुग्रीक सीड्स यानी मेथी। अब इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्सर में ग्राइंड करके एक पेस्ट रेडी कर लोगे। तो आप देख सकते हो गाइस, इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटे से बर्तन को लिया है। यहाँ पे मैं एक मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। अब आप बोलोगे कि मस्टर्ड ऑयल ही क्यों? एक्चुअली मस्टर्ड ऑयल जो होती है ना, ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। पर अगर आपके पास मस्टर्ड ऑयल नहीं है तो आप इसकी जगह पे कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। आपको करना क्या है, मस्टर्ड ऑयल को आपको बिल्कुल लो फ्लेम पर, बहुत ही लो फ्लेम पर आपको उसे अच्छे से पकाना है। मैंने यहाँ इसे पकाने को बोला है, आप इसे जलाओगे बिल्कुल भी नहीं। मस्टर्ड ऑयल एक बहुत ही अच्छी ऑयल है बालों के लिए। इसमें A, D, E and K होता है। इसके अलावा आयरन, मैग्नीशियम पाया जाता है जो बालों की सारी प्रॉब्लम को दूर करता है। आपको मस्टर्ड ऑयल हमेशा अपने बालों पर यूज़ करनी चाहिए। पर गाइस, अगर आपको ये ऑयल सूट नहीं करती है तो आप इसके जगह पे कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। तो गाइस, आप देख सकते हो हमारी ये ऑयल थोड़ी सी बॉयल होनी स्टार्ट हो गई है। अभी मैं इसमें वो अनियन, फेनुग्रीक्स और गार्लिक के पेस्ट को जो मैंने मिक्सर पर रेडी करा था उसे हमें इस ऑयल में डालनी है। अब आप तो बिल्कुल सोच रहे होगे कि सिल्की हमें हेयर ऑयल बनाना सिखा रही है या फिर सब्ज़ी बनाना सिखा रही है। तो गाइस, ये हेयर ऑयल ही बन रही है। तो आप वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आप समझ सकते हो कि ये ऑयल और लास्ट में मैं जो आपके साथ एक पावरफुल पैक हेयर मास्क बताऊंगी जो आपके बालों को फास्ट ग्रो करेगी, वो एक्चुअली प्रिपेयर कैसी होगी।
आपको इस ऑयल को 10 मिनट तक लो फ्लेम पर बॉईल करनी है। गाइस, इसे आप बालों पे लगाओगे ना तो आपके बाल बहुत जल्दी ग्रो करेंगे, हेल्दी होंगे। तो आप देख सकते हो हमारी ऑयल बनकर यहाँ पर रेडी हो चुकी है, जो आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करेगी। आपको करना क्या है, अभी मैं इसे एक स्टेनर की हेल्प से इसे स्टेन करूँगी अच्छे से, ताकि जो अनियन और मेथी के सारे ग्रैन्यूल्स हैं वो हमारे स्ट्रेनर पर आ जाए और हमें एक अच्छी सी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर ऑयल मिल जाए, ताकि हमें अपने हेयर पे एप्लीकेशन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाए। आप देख सकते हो मैं आपको बोल में शो कर रही हूँ कि ये पकने पर इसके ग्रैन्यूल्स जो सारे अनियन है, गार्लिक है, ये सारी कैसे दिखाई दे रही है। तो गाइस, आप इसे भी अच्छे से स्ट्रेन करोगे और आपको इस चीज़ को फेंकना बिल्कुल भी। सो गाइस, तब तक आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। आप वीडियोस तो देखते हो पर लाइक नहीं करते हो, तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स तो बिल्कुल भी ना करना भूलें। तो आप देख सकते हो मैं इसे कैसे अच्छे से प्रिपेयर कर रही हूँ। हमारी ये बेस्ट ऑयल, हेयर रिग्रो करने वाली ऑयल बनकर रेडी हो चुकी है। और एक और बात गाइस, अगर आपकी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ही ज़्यादा है, एक्चुअली मुझे इतनी ज़्यादा हेयर फॉल नहीं है तो मैं तो नहीं डाल रही हूँ यहाँ पर, पर मैं आपको सजेस्ट ज़रूर करूँगी कि अधिक हेयर फॉल है तो आप यहाँ पर थोड़ी सी कैस्टर ऑयल भी डाल सकते हो। तो अब मैं इसे एक अच्छे से ग्लास में स्टोर कर ले रही हूँ ताकि मुझे जब भी इसे यूज़ करनी पड़े मैं आराम से इसे यूज़ कर सकती हूँ। तो आप देखो ये ग्लास की बॉटल में कितनी खूबसूरत रेड कलर की हमारी ये hair oil, onion hair oil बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। अभी हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेकंड स्टेप पे। तो आप सेकंड स्टेप पे मैं आपके लिए एक बेस्ट हेयर मास्क बताने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखें, जो आपके बालों को बहुत फास्ट ग्रो करेगी, आपके हेयर प्रॉब्लम्स को दूर करेगी। तो गाइस, आप जानते हो अनियन जो होता है ना, इसमें भरपूर मात्रा में सल्फर पाया जाता है, जो हमारे स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है, हमारे स्किन पे जो इचिंगनेस की प्रॉब्लम होती है उसे दूर करती है। इसीलिए हम सभी ज़्यादा से ज़्यादा अनियन ऑयल यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस पेस्ट को, जो ऑयल बनी है ना, ये वही पेस्ट है, तो उसमें मैंने यहाँ पर मुल्तानी मिट्टी डाली है। मुल्तानी मिट्टी जो होता है जी हमारे स्किन को, हमारे स्कैल्प को बहुत अच्छे से डीप क्लीन करता है गाइस। तो बस ये आपकी बेस्ट वाली हेयर मास्क बनकर रेडी हो गई है, जो आप इसे अपने बालों पर, अपने स्कैल्प पे मसाज करोगे और वॉश कर लोगे। सो ये थी मेरी आज की वीडियो।